हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा है कि आप बहुत बहुत अच्छे होंगे। आज है 22 जून और 22 जून साल 2024 के haryana current affair इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं। आइए सेशन की करते हैं शुरुआत। आप सभी को राधे राधे, प्रणाम। और मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग HSSC CT mains के लिए बैच लेना चाहते हैं तो Star IQ application पे लास्ट बैच है, इस बैच को आप ज्वाइन जरूर कर सकते हैं। अभी रिसेंटली नीरज चोपड़ा ने पाओ नुर्मी गेम्स में कौन सा मेडल जीता है? तो पाओ नुर्मी गेम्स में अभी हाल ही में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है, यानी कि ऑप्शन नंबर इस सवाल का हमारा वो ए है, वो बिल्कुल ठीक था। ये सवाल मैंने आपसे कल पूछा था और इसका ठीक जवाब ए था, गोल्ड मेडल। अभी रिसेंटली जो है ना, इस सवाल को एक्चुअली आप ऐसे पढ़िए तो ज़्यादा ठीक रहेगा। दयालु योजना के तहत हरियाणा के साढ़े तीन हज़ार परिवारों को कितने करोड़ रुपए की राशि अभी रिसेंटली जारी की गई है? तो साढ़े तीन हज़ार परिवारों को टोटल 131 करोड़ रुपए की राशि हरियाणा सरकार के द्वारा जो है ना अभी रिसेंटली जारी की गई है। देखो ऐसा है, दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय परिवार सुरक्षा योजना, इस योजना को बजट में स्टार्ट किया गया था। और इस योजना का मतलब क्या है? इस योजना का सीधा सा मतलब है, अगर कोई परिवार में घायल हो जाता है, मान लेते हैं कि कोई खेती कर रहा है, खेती करते समय किसी मशीनरी की वजह से चोट लग गई है, हाथ पांव कट गए हैं, उंगली कट गई है, किसी बच्चे की या बूढ़े की किसी तरीके से जो है ना जान चली गई है, लकवा हो गया है, किसी भी प्रकार से कोई दुर्घटना होती है, तो उनको मैक्सिमम पाँच लाख रुपए तक, हालांकि इसमें डेथ होने पे पाँच लाख मिलते हैं, बाकी इसमें अलग अलग स्लैब है, एक लाख, दो लाख, ढाई लाख, इस तरीके से। तो वो चोट के अकॉर्डिंग भी आंशिक अंग है या पूरा अंग गया है, लकवा है, ऐसे तो मैक्सिमम पाँच लाख रुपए तक का इसमें लाभ मिलता है एक्चुअली। तो दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय परिवार सुरक्षा योजना के तहत टोटल जो है ना तीन हज़ार पाँच सौ सत्ताईस दुर्घटनाग्रस्त परिवारों के खातों में जो है एक सौ इकतीस करोड़ रुपए से ज़्यादा की राशि है वो पहुंचाई गई है। अच्छा, ई क्षतिपूर्ति की बात करें तो रबी 2024 में क्षतिग्रस्त फसल के लिए चौवन हजार किसानों के खातों में एक क्लिक से पहुंचाई गई है टोटल 131 करोड़ की राशि। तो दोनों चीजें याद करना, दयालु योजना तो हो गया, अब क्षति ई क्षतिपूर्ति का मतलब क्या है, आपकी फसल खराब हो गई है तो उसमें मुआवजा मिलता है, तो वो मुआवजा है लगभग चौवन हजार किसानों के खातों में 133 करोड़ रुपए का मुआवजा दिया गया है। तो दो काम हो गई है, किसानों को मुआवजा और दयालु योजना के लाभार्थियों के खाते में अभी पैसे दिए गए हैं। तो 131 करोड़ रुपए दयालु योजना के लिए। दयालु योजना है क्या सर? पंडित दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय परिवार सुरक्षा योजना है, जिसके चलते हुए किसी भी परिवार, गरीब परिवार एक्चुअली स्पेशली जिनकी सालाना इनकम एक लाख अस्सी हज़ार तक की है, उसमें किसी भी दुर्घटना के चलते हुए मैक्सिमम बड़ी से बड़ी दुर्घटना तो मौत होती है, तो उसके लिए पाँच लाख, बाकी अप टू फाइव लाख के लिए ऐसे किसी किसान परिवार या गरीब परिवारों को इतने पैसे मिले हैं। और रबी की फसल अभी इससे अभी तो खरीफ की सीज़न है, आपको पता है। अच्छा, ये भी एक अच्छा सवाल बन सकता है कि रबी और खरीफ की फसलें होती कौन सी है।
अभी फ़िलहाल के लिए सीज़न चल रहा है खरीफ का, तो खरीफ के सीज़न में काफ़ी सारी फसलें उगाते हैं। जैसे कि एक तो सबसे इम्पॉर्टेंट है गन्ना, ठीक है ना। अब आप कहोगे सर गन्ना तो अभी भी कट रहा है, तो गन्ना एक्चुअली एक साल की फसल होती है पूरी, उगाई इस समय जाती है और इसको काटा लगभग जो है ना एक साल, मतलब वापस इसी दिन इन्हीं दिनों में काट सकते हैं। कुछ लोग इसको आ, मतलब लगभग लगभग यूँ मान सकते हैं आपसे दो तीन महीने पहले भी काट रहे थे। तो लगभग ये एक साल की फसल है, पर हाँ उगाई ये जाती है खरीफ की फसल। जब जिस समय उगाई जाती है ना वो फसल का समय होता है, उसको वही नाम देंगे, काटते काटते समय वाली फसल का वो नाम नहीं होगा। गन्ना है, इसके अलावा ग्वार है, ठीक है ना, इसके अलावा मूंग है, इसके अलावा तिलहन है, ठीक है ना, तिलहन है, और इसके अलावा जो है ना तिल तिल की फसल होगी है, तिलहन तो नहीं कहूँगा बल्कि तिल की फसल कहूँ ज़्यादा ठीक लगेगा, ठीक है। बाकी बहुत सारी दालें हैं, दालों में जैसे अरहर की बात करता हूँ मैं, अरहर की बात कर दूँ, और काफ़ी सारी आई जाती है वैसे तिलहन की तो देखा जाए। इसके अलावा कपास है, कपास है, नरमा कपास इकट्ठा कह लो आप लोग। इसके अलावा और कौन सी फसल होती है, इसके अलावा यहाँ पे मूंगफली भी होता है, ठीक है, मूंगफली, मूंगफली भी खरीफ के दिनों का ही है, ठीक है। तो ये गन्ना, गवार, मूंग, तिल, अरहर, कपास, मूंगफली, बाजरा, इवन बाजरा है, ठीक है, ज्वार है, ये सब फसलें कौन सी है एक्सेट्रा और भी है, पर ये इतने आप याद रखना, ये सारी खरीफ की है। रबी की कौन सी होती है, तो जो रबी की फसल होती है वो है, उसमें एक तो गेहूँ है मेन तो, ठीक है ना, मेन तो है गेहूँ है। इसके अलावा गेहूँ के अलावा जौ है, जौ के अलावा सरसों है, सरसों है, सरसों के अलावा मक्का देखो खरीफ में आता है, ठीक है ना, मक्का खरीफ में आता है। और इसके अलावा चना, चना जो है ना वो खरीफ में आता है। इन दोनों के बीच के टाइम में एक समय होता है जायद की फसल। अब जायद की फसल में आता है जैसे खीरा आ गया और तरकाकड़ी आ गई, ठीक है ना, तरकाकड़ी हो गई, इसके अलावा खरबूजा हो गया, तरबूज हो गया, ये सब कुछ जैसे आज इन दिनों में चल रहे हैं ना, ये तो ये खरीफ की फसल है, क्योंकि मार्च अप्रैल में तो कट जाती है रबी की फसल। अब जो खरीफ की फसल है वो बोई कब जाती है, वो जून में, लगभग जून और जुलाई में, तो ये समय हो गया ना, आप मार्च अप्रैल से जून जुलाई के बीच का वो समय जायद की फसलों का है। तो ये खीरा, तर, तर या खरबूजा, तरबूज, ये सब कुछ जो है ना इनको कहा करते हो आप लोग, जायद की फसलों के रूप में जाना करते हैं, ठीक है। चलिए खैर आगे जाते हैं। और हाँ, ये मैंने कल जो सवाल पढ़ाया था उसका रिवीजन है कि हिसार हवाई अड्डे के विस्तारीकरण के लिए 544 करोड़ की परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया गया है अभी रिसेंटली, और जहाँ पे टर्मिनल भवन का विस्तार है और हवाई यातायात नियंत्रण के लिए एटीसी भवन है, परिधि मार्ग है, आपातकालीन मार्ग भी है और रनवे वगैरह भी है, कैट टू लाइटें भी है, तैंतीस केवी का सब स्टेशन भी है, सिविल एरोड्रोम के लिए फ्यूल वगैरह भी है और अलग से ऑफिस भी बना है इसका। तो इससे हिसार से चंडीगढ़, हिसार से जयपुर, जम्मू कश्मीर हो गया, अहमदाबाद हो गया, अयोध्या हो गया, यहाँ की यात्राएं स्टार्ट हो जाएगी। हरियाणा में विमानन मंत्रालय अभी वर्तमान में किसके पास में है? और डॉक्टर कमल गुप्ता के पास में है। मुख्य अतिथि हरियाणा के कौन है? श्री नायब सिंह सैनी जो है ना हरियाणा के मुख्य अतिथि है। मतलब मुख्य अतिथि इस कार्यक्रम के थे और मुख्य मंत्री तो खैर है ही है, वो तो पता ही है आपको। चलिए खैर आगे जाते हैं, अगला सवाल हमारे पास में। और हाँ, एक चीज़ और, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस सेलिब्रेट किया गया था कल ही के दिन, हिसार में राज्य स्तरीय कार्यक्रम हुआ था। वहाँ पे मुख्यमंत्री जी ने घोषणा की आगामी साठ दिनों में सौ और व्यायाम व्यायामशाला खोली जाएगी। मैंने आपको पहले भी कहा था ना कि इलेक्शन के बाद में आपको योगा की वैकेंसी वगैरह के बारे में खूब चर्चाएं देखने को मिलेगी। अभी भी वक्त है, जिस बच्चे के पास में योगा का डिप्लोमा नहीं है और के साथ साथ योगा के साथ में E C C E early child care education या एन टी टी, ठीक है ना, आ, ये कोर्सेस आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देंगे जल्द जॉब लगाने में। तो जिनको जल्दी जॉब चाहिए, ये एच टेट वगैरह सी टेट वगैरह की इसमें कोई टेंशन नहीं है। डायरेक्ट इसमें जनरली इंटरव्यू बेस पे जो है ना सिलेक्शन होने वाली पोस्टें हैं ये, और काफ़ी कम कंपटीशन के साथ में आने वाली न्यू एजुकेशन पॉलिसी में इनकी बहुत डिमांड है। आप लोग इन कोर्सेज के लिए अगर जेन्युइन सीरियस एस्पिरेंट हो तो आप इस व्हाट्सअप नंबर पे कमेंट ना करना, व्हाट्सअप मैसेज पे पूछ लेना अगर आप सीरियस हैं जेन्युइनली तो ही, ठीक है, अदरवाइज़ तो कोई ज़रूरत नहीं है। आ, ये सवाल मैंने पढ़ा दिया आपको। अगला सवाल है कि विधानसभा चुनाव से पहले हरियाणा में कितने कुछ नए जिले बनने वाले हैं, उपमंडल बनने वाले हैं, इसके लिए कमेटी बनाई है अभी रिसेंटली जो तीन महीने के अंदर अपनी रिपोर्ट पब्लिश कर देगी। तो हरियाणा वर्तमान में कितने नए उपमंडल हैं, अभी वर्तमान में कितने उपमंडल हैं, तो टोटल उपमंडल डिवीजन जो है, सब डिवीजन वो अस्सी है हरियाणा में। अभी आपको पता है अक्टूबर नवंबर में इलेक्शन होने वाले हैं, अक्टूबर में इलेक्शन होने वाले हैं। उससे पहले हरियाणा में बहुत हद तक कोशिश है कि असंध, हांसी, डबवाली, मानेसर, गोहाना ये जिले बन, नए जिले बनाने की दौड़ में सबसे आगे है। ये ज़रूरी नहीं है कि सारे ही बनेंगे, लेकिन हाँ हो सकता है कि हरियाणा को आने वाले टाइम में चार से पाँच डिस्ट्रिक्ट और मिल जाएं। बवानी खेड़ा और कलानौर को उपमंडल बनाया जा सकता है और विधायक भी हो सकते हैं इस कमेटी में शामिल, स्पेशली विधायकों को जो भी शामिल किया जाएगा। करंट में हरियाणा में बाईस जिले हैं, अस्सी उपमंडल है, चौरानवे तहसील है, तो ये आंकड़ा बढ़ सकता है। और इसमें जो है ना, इसके लिए कमेटी बैठी है और ये कृषि मंत्री कंवरपाल गुर्जर की अध्यक्षता में कमेटी बनाई गई है अभी हाल ही में। अच्छा, इसके ये तो चलो ठीक है हमारे पास में, लेकिन हरियाणा में अस्सी उपमंडल है और चौरानवे तहसील है। इसके अलावा उनचास उप तहसील है, एक सौ चालीस ब्लॉक है, एक सौ चौवन शहर है और अड़सठ सौ इकतालीस गाँव है। ये वर्तमान का ढांचा है हरियाणा सरकार का। और मनोहर लाल जी की सरकार के अंदर कृषि मंत्री थे उस टाइम पे ओम प्रकाश धनखड़, उनकी अध्यक्षता में एक कमेटी बैठी थी, उसमें अंबाला कैंट, बाढड़ा, बड़खल, नारनौद, बादली, इन सबको उपमंडल बनाया गया था उस समय। दस नई तहसील भी बनी थी उस समय पे। दो हज़ार सत्रह में तावड़ू और दो हज़ार अठारह में लाडवा को उपमंडल का दर्जा दे दिया गया था। हरियाणा में वैसे मंडल कौन से हैं? तो हरियाणा में मंडल छः हैं। एक अंबाला है, अंबाला में अंबाला, कुरुक्षेत्र, पंचकुला, यमुनानगर आता है। फरीदाबाद, फरीदाबाद में फरीदाबाद, पलवल, मेवात आता है। गुरुग्राम में गुरुग्राम, महेंद्रगढ़, रेवाड़ी है। हिसार में फतेहाबाद, जींद, हिसार, सिरसा। रोहतक में झज्जर है, दादरी है, रोहतक खुद हो ही गया, सोनीपत है और भिवानी है। करनाल में करनाल, पानीपत और कैथल आता है। तो ये हरियाणा के टोटल छः डिवीज़न है करंट में। कौन सा जिला आता है इनमें, ये क्वेश्चन कई बार पेपरों में आ चुका है।
ठीक है, चलिए, और हरियाणा के कुछ मुख्यमंत्री की लिस्ट है आपके आगे, ये मैं आपको पीडीएफ के रूप में दे दूंगा, शेयर करवा कर दूंगा, ठीक है ना, टेलीग्राम के ऊपर। आपके लिए क्वेश्चन छोड़ रहा हूँ कि हाल ही में किस बोर्ड को नकल रहित परीक्षा करवाने के लिए स्कॉच अवार्ड से सम्मानित किया गया है, तो बताना इसके बारे में विस्तार से। कल फिर हाजिर होता हूँ लेटेस्ट अपडेट के साथ। Thank you.